खबर है, विपक्षी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट संसद के में सुरक्षा के सेंध के मामले में राष्ट्रपति से मिलेंगे। कल सुबह 10 बजे राष्ट्रपति से मिलेंगे। इस समय की बड़ी खबर है, इंडिया अलायंस के तमाम पार्टनर्स इसमें शामिल होंगे। गृह मंत्री से बयान देने की भी मांग है, गृह मंत्री अमित शाह बयान दे इस पूरे मामले में। यानी संसद में जो सुरक्षा में सेंध लगी है वो मामला बहुत आगे बढ़ गया है। विपक्षी सांसदों ने कल राष्ट्रपति से मिलने का वक्त मांगा है, सुबह 10 बजे मिलने के लिए जा रहे हैं। गृह मंत्री अमित शाह का जवाब मांगा जा रहा है और सुरक्षा के सेंध मामले में सरकार का बयान आ गया है। मैंने आपको पहले बताया था सरकार का बयान आया है, गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय का बयान आया है, अफवाहों पर ध्यान ना दे और प्रमाणिक बातों पर ध्यान रखें और मामले की उच्च स्तरीय जांच हो रही है। यानी भारतीय संसद के भीतर आज जो कुछ हुआ है वाकई बहुत चौंकाने वाला है और सुरक्षा का एक बड़ा लैप्स है। मेरे साथ Raghav Chadha member of parliament जुड़ रहे हैं। मेरे साथ राघव चड्ढा इस समय राज्यसभा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जुड़े हुए हैं। राघव जी, आवाज मिल रही है आपको मेरी? राघव, राघव चड्ढा, राघव जी आवाज मिल रही है आपको मेरी?
हाँ जी।
जी राघव चड्ढा, इस समय दर्शक आपको देख रहे हैं। मेरा सवाल यह है कि विपक्षी सांसदों ने राष्ट्रपति से कल सुबह 10 बजे का वक्त मांगा है, जो खबर आ रही है। सरकार कह रही है कि अफवाहों पर यकीन ना करें, उच्च स्तरीय जांच की जाएगी, लेकिन विपक्ष अड़ गया है कि गृह मंत्री अमित शाह का जवाब चाहिए।
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि ये कोई मामूली सी सुरक्षा चूक नहीं है अमीश भाई।
जी।
भारत का संसद इस देश की सबसे ज्यादा सुरक्षित इमारतों में से एक है। वो एक ऐसा चेंबर है जिसमें देश के प्रधानमंत्री, देश के गृह मंत्री, देश के उपराष्ट्रपति, लीडर ऑफ ऑपोजिशन और तमाम चुने हुए सांसद बैठते हैं।
जी।
दूसरी चीज, हाई इंटेलिजेंस इनपुट्स सरकार के पास थे कि क्योंकि ये 22वीं बरसी है जो sansad bhawan पे आतंकी हमला हुआ था उसके, तो उसके चलते सिक्योरिटी अपनी चरम पर थी।
जी।
लेकिन फिर भी एक शख्स तीन लेयर ऑफ सिक्योरिटी को पास कर कर भाजपा के एक सांसद के हस्ताक्षर लेकर उसकी सहमति से उसके द्वारा फैसिलिटेटेड पास पे दीर्घा, दर्शक दीर्घा में आ जाता है और वहां से हमारी लोकतंत्र, लोकतंत्र के मंदिर जिसे हम कहते हैं टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी, उस पर हमला करता है।
विस्टर गैलरी।
कोई मामूली चूक नहीं है, ये लोकतंत्र पे प्रहार है। इसीलिए हम सब की ये मांग है कि इस सुरक्षा की, सदन की जो जिम्मेदारी जिसकी है वो शख्स अपना बयान दे।
रिपोर्ट, जांच रिपोर्ट सबके सामने रखी जाए और हर पहलू पे जांच हो। जांच इस पहलू पे भी हो कि उस इंट्रूडर की मंशा क्या थी, जिस मंशा से वो सदन के भीतर आया, वो कूदा और उसने एक बहुत बड़ा हमला भारत की sansad bhawan पे किया। और जांच इस बात पर भी हो कि वो भाजपा के सांसद ने कैसे हस्ताक्षर दे कर दिए, क्या वो भी षड्यंत्र का हिस्सा थे, उनकी भी जांच होनी चाहिए, उनके खिलाफ भी एक्शन हो।
पर पर एक एक सवाल एक एक सवाल आप भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है विजिटर, क्योंकि देश के सदन को हर देश का आम ना, नागरिक, कॉमन मैन देखना चाहता है, आम आदमी देखना चाहता है और इसलिए देखना चाहता है कि उसे पता लगे कि देश का सदन कैसे चलता है, कैसे काम होता है, कैसे व्यवस्था की जाती है। तो विजिटर को तो विजिटर आते हैं, आप भी विजिटर्स को कई पासेस इशू करते होंगे because you are a member of parliament of Rajya Sabha. ये लोकसभा में घटना घटी, प्रोसेस तो सेम ही है हर सांसद के लिए, जहां तक मेरी जानकारी, क्योंकि मैंने पार्लियामेंट को कवर करा है, प्रोसेस में कोई फर्क नहीं है। अगर आप सत्ता पक्ष के हैं, विपक्ष के हैं, प्रोसेस सेम ही फॉलो करना पड़ता है। इवन मिनिस्टर्स के लिए भी इसी प्रोसेस को फॉलो करना पड़ता है।
प्रोसेस
क्या आपको लगता है कि ये सिक्योरिटी लैप्स है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का उतना दोष नहीं होना चाहिए इसके अंदर, क्योंकि वो तो बुला रहा है
प्रोसेस की तो बात ही नहीं है। प्रोसेस के बारे में तो ना मैंने कहा, ना मुझे लगता और किसी ने कहा होगा। सवाल यह है कि अगर कोई सांसद किसी को सदन के भीतर बुला रहा है, उसे निमंत्रण दे रहा है, उसे अपना मेहमान बनाकर दर्शक दीर्घा में यानी कि विजिटर गैलरी में खुद हस्ताक्षर करके ला रहा है, तो कम से कम वो उसके बारे में तो जानता होगा कि वो व्यक्ति कौन है, वो क्यों आ रहा है।
जी, तो उसकी जिम्मेदारी है।
इसकी जिम्मे आज आपने देखा इस देश में, इस देश में एक सांसद को इसलिए निष्कासित कर दिया गया, उनकी सदस्यता समाप्त कर दी गई क्योंकि उन्होंने अपना यूजर नेम पासवर्ड एक किसी अलेजेड बिजनेसमैन को दे दिया था।
That's right
यहां तो उससे भी बड़ा ब्रीच हो गया। यहां आपके हस्ताक्षर लेकर कोई शख्स दीर्घा, दर्शक दीर्घा में आया और उसने सदन पे हमला कर दिया, और भगवान का शुक्र है कि उसके हाथ में कोई ऐसा बम या कोई ऐसा औजार नहीं था जिससे जान माल का नुकसान हुआ। कम से कम इसकी तो परमात्मा से हम प्रार्थना करते हैं कि कभी वो दिन ऐसा ना आए। तो कम से कम उस सांसद की जांच तो हो।
जी, लेकिन
यदि हमारा अभी तो लोग कुछ ये भी कह रहे हैं, लोगों का तो ये भी कहना है कि यदि कोई विपक्ष का सांसद होता तो अभी तो उस पर एनएसए की धारा लग गई होती, एफआईआर हो गई होती, वो पुलिस कस्टडी में होता। तो कहने के लिए तो बहुत लोग कई बातें कहेंगे, लेकिन हमें मोटे मोटे तौर पर जांच के सारे एंगल्स देखने पड़ेंगे। उस उस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की भी जांच हो, उसका क्या बयान है वो भी सामने रखा जाए और उचित कार्रवाई करी जाए। और किसी भी एंगल को आप खारिज ना करिए, चाहे वो षड्यंत्र का हिस्सा थे या नहीं थे, ये जांच का विषय है।
बिल्कुल नहीं, जांच का विषय है, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को आंसरेबल होना चाहिए।
बाकायदा जांच हो और जांच के बाद सारी चीजें देश के सामने आए।
मैंने तो प्रोसेस की बात करी और जहां तक आपने महुआ मोइत्रा का जिक्र किया, मैं उस विषय पर यह कहना चाहता हूं, देखिए वो विषय कुछ और था, ये विषय कुछ और है। तो शायद वहां पर जो था उन लोगों के ट्रस्ट का ब्रीच था, यानी जनता जनार्दन के ट्रस्ट का महुआ मोइत्रा ने ब्रीच किया था। कैश फॉर क्वेरी का मामला है, वो मामला ही डिफरेंट है। और लेकिन मेरे साथ आज दो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, दो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट है हनुमान बेनीवाल और मलूक नागर, एक बीएसपी के और बेनीवाल साहब।
मैं एक एक मिनट सुनिएगा,
मैं ए, आप कुछ कहना चाह रहे हैं राघव जी? और इन दोनों ने उन दोनों हमला हमलावरों को पकड़ा, इनको कुछ कहना चाहेंगे?
मेरी बात सुनिएगा, उसके बाद मैं जाऊंगा।
इन दोनों ने हमलावरों को पकड़ा आज, इनको आप कुछ कहना चाहेंगे? आपके फेलो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट से
नहीं, मैंने नहीं, मैं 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 दो चीजें कहना चाहूंगा। नहीं, मैंने बिल्कुल देखा हनुमान बेनीवाल जी हमारे साथी हैं लोकसभा के, उन्होंने उसे धर दबोचा भी और उस शख्स को खींच कर सदन के बाहर बाहर किया।
और मलूक नागर।
देखिए, मैं आपको एक बड़ी सरल सी बात समझाना चाहूंगा अमीश भाई, इसमें दोष कहां आता है?
जी जी जी,
आप एक बड़े चैनल के एक बड़े संपादक हैं, एक बड़ा शो करते हैं, देश विदेश में आपका बड़ा नाम है। आपके स्टूडियो में अगर कोई आपके हस्ताक्षर से आपका मेहमान बनकर आता है तो आप उसे जानते तो होंगे, उसका बैकग्राउंड जानते होंगे, छोटी मोटी जांच पड़ताल करी होगी।
ऑब्वियसली
कोई आपके स्टूडियो में आपका मेहमान बनकर आपकी अनुमति और आपके हस्ताक्षर से आ जाए और वो कोई ऐसा हमला कर दे तो फिर तो जवाबदेही आपकी होनी चाहिए अमीश भाई।
बिल्कुल।
मैं यही कहना चाह रहा हूं कि अगर किसी सांसद के हस्ताक्षर से उसके मेहमान के तौर पे कोई शख्स दर्शक दीर्घा में आकर संसद पे, भारत के लोकतंत्र के मंदिर पे हमला करता है तो उसकी जवाबदेही तो सांसद की तय होनी चाहिए कि भैया ये आदमी कौन था, क्या आप भी इसके साथ मिले हुए थे, क्या मंशा थी, क्यों आप उसे लाए, क्या उसके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी कि नहीं होगी। ये सारे पहलू हैं, जांच के बाद इन पर फैसला लेना चाहिए। मैं बस सरल सी बात कर रहा हूं।
प्रताप प्रताप सिम्हा को इसका जवाब देना पड़ेगा, बीजेपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को इसका जवाब देना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं किसी भी थ्योरी को आ, आ, हवा में नहीं उड़ा रहा, मैं सिर्फ प्रोसेस की बात कर रहा था। लेकिन आपने काफी इंपॉर्टेंट विषय जी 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 जी
और एक एक चीज और सुनिएगा अमीश भाई, आज से 22 साल पहले आज ही के दिन 2001 को ए, कुछ आतंकवादियों ने हमारे देश के sansad bhawan पे हमला किया था।
जी।
हम सबने वो अनफॉर्चुनेट दृश्य देखे थे। आज ही हम हम सब ने सुबह उन वीर जवानों को श्रद्धांजलि दी।
यस,
क्या पिछले 22 सालों में सिक्योरिटी के संदर्भ में हमने कोई आ, इस प्रकार से फूल प्रूफ सिस्टम नहीं बनाया?
ये वाजिब सवाल है आपका,
क्या हम 22 साल में हमने जो सीखा, जो जो 2001 में चूक हुई और उसके बाद भी लगातार 22 साल में जो सिक्योरिटी अपग्रेडेशन होनी चाहिए थी, क्या हमने वो नहीं करी? अगर करी तो वो काम क्यों नहीं आई?
ये वाजिब सवाल है आपके, ये ये वाजिब सवाल है कि अपग्रेडेशन हुई है कि नहीं हुई।
क्या फुल प्रूफ सिक्योरिटी थी कि नहीं थी? ये सारे जरूरी सवाल हैं।
जी जी, ये सारे सवाल है। आ, आ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए राघव और बेनीवाल जी। आप कुछ कहना चाहते हैं? राघव भी आपको शुभकामनाएं दे रहे हैं। बेनीवाल जी और मलूक नागर, दस सेकेंड बेनीवाल जी।
राघव जी राघव जी हमारे मित्र हैं और इन्होंने।
जी।